आज का पहला प्रश्न है, न्यूटन के गति का कौन सा नियम जड़त्व की व्याख्या करता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए यानी कि प्रथम नियम। न्यूटन के गति का जो पहला नियम है ये जड़त्व की व्याख्या देता है, यानी जड़त्व की परिभाषा देता है। नेक्स्ट नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना ऑप्शन नंबर ए संवेग और कोणीय संवेग दोनों ही क्या है, सदिश राशि हैं, और धारा और शक्ति क्या होती है, अदिश होती है। तो संवेग और कोणीय संवेग दोनों ही सदिश राशि है, क्योंकि ऑप्शन यहाँ पर दोनों दे दिए मैंने आपको, ए और बी इसका ऑप्शन नहीं दिया गया था, ऑप्शन में गड़बड़ हो गई है। तो संवेग और कोणीय संवेग दोनों ही यहाँ पर ये सदिश राशि हैं। नेक्स्ट नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन सी एक अदिश राशि है? तो यहाँ पर देखिए संवेग, वेग और कोणीय संवेग तीनों की तीनों ही क्या है, सदिश है। और ये जो ऑप्शन नंबर डी है यानी कि द्रव्यमान, द्रव्यमान क्या होता है, अदिश राशि होती है। तो यहाँ पर द्रव्यमान क्या है, एक अदिश राशि है। नेक्स्ट नंबर चार, एक लड़के का भार पृथ्वी पर 600 न्यूटन है, इसका चंद्रमा पर भार कितना होगा? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है चंद्रमा का जो द्रव्य यानी कि गुरुत्वाकर्षण होता है वो पृथ्वी का वन बाई सिक्स होता है, तो इसका वेट भी कितना होगा चंद्रमा पर, वन बाई सिक्स होगा, यानी कि सौ न्यूटन। कितना होगा, सौ न्यूटन। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, सौ न्यूटन। नेक्स्ट नंबर चार, गुरुत्वीय त्वरण जी का मान कितना होता है? तो ये होता है option number A 9.8 metre प्रति सेकेंड स्क्वायर, 9.8 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। नंबर छः है, यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर रूप से फेंका जाए तो गुरुत्वीय त्वरण लगेगी, यानी ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंका जाए, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। तो गुरुत्वीय त्वरण क्या होता है, पृथ्वी का जो किसी भी अपनी ओर को जो आकर्षित करती है, यानी जो पृथ्वी अपनी ओर को आकर्षित करती है, तो जब गेंद ऊपर को जाएगी तो जो गुरुत्वीय त्वरण होगा वो गति के किस दिशा में होगा, विपरीत दिशा में, क्योंकि पृथ्वी की ओर को लगेगा त्वरण और गेंद जाएगी ऊपर को, तो किस दिशा में होगा, विपरीत दिशा में यहाँ पर इस पर लगेगा। नेक्स्ट नंबर सेवन, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ पर घूमता है तो वह, यानी जब किसी मोड़ पर आपने देखा होगा साइकिल या मोटरसाइकिल सवार, ऑप्शन नंबर सी भीतर की ओर को क्या होता है, वो झुक जाता है। नंबर आठ है, एक व्यक्ति एक दीवार को धक्का देता है पर विस्थापित करने में असफल होता है तो वह करता है, यानी वो कार्य करता है नहीं करता, धनात्मक करता है ऋणात्मक, किस तरह का कार्य करता है, ऑप्शन आपके सामने है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, यानी वो कार्य नहीं करता, यानी इस कंडीशन में हम कहेंगे कार्य नहीं हुआ क्योंकि दीवार विस्थापित नहीं हुई है। नेक्स्ट नंबर नाइन, जब एक वस्तु की गति दुगनी कर दी जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा, यहाँ पर आपको ध्यान रखना गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है हाफ एम बी स्क्वायर। तो जब इसे दुगनी करेंगे हम गति को यानी इसके वेग को, तो यहाँ पर दो we square होगा, और जब इसका स्क्वायर खोलेंगे तो जगह चार we square, तो कितनी हो जाएगी, पहला बी स्क्वायर था उसके बाद चार हो गए, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी चौगुनी बढ़ जाती है, यानी एक वस्तु की गति दोगुनी करने पर उसकी गतिज ऊर्जा कितनी हो जाती है, चार गुनी, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है।
नेक्स्ट है नंबर टेन, निम्न में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं होती है? तो ऑप्शन नंबर डी यानी खिंचा हुआ जो धनुष होता है इसमें गतिज ऊर्जा नहीं होती है। नेक्स्ट नंबर इलेवन, किसी वस्तु का संवेग किस पर निर्भर करता है? तो ये करता है ऑप्शन नंबर सी द्रव्यमान और वेग पर। नेक्स्ट नंबर बारह, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, यानी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, तो ये करता है विद्युत जनित्र। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है, तो यहाँ पर हो जाती है विद्युत मोटर। नेक्स्ट नंबर थर्टीन, शुष्क सेल में किस प्रकार की ऊर्जा संग्रहित रहती है? तो ये होती है ऑप्शन नंबर सी रासायनिक ऊर्जा शुष्क सेल में। नेक्स्ट नंबर फोर्टीन, एक किलोग्राम राशि का वजन कितना होता है? तो ये होता है नाइन पॉइंट एट न्यूटन, एक किलोग्राम राशि का वजन। नेक्स्ट नंबर फिफ्टीन, बादलों की दिशा एवं गति को मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? ध्यान रखना आपको, बादलों की दिशा और गति को मापने वाला, तो ये कहलाता है नेफोस्कोप। क्या कहलाता है? नेफोस्कोप। नंबर सिक्सटीन है, जूल निम्नलिखित में से किसकी इकाई होती है? जूल, तो ये होती है ऑप्शन नंबर ए ऊर्जा। ऊर्जा या कार्य भी यहाँ पर आपसे दे दिया जाता है। नेक्स्ट नंबर सेवनटीन, प्रकाश की चाल को सर्वप्रथम मापने वाले वैज्ञानिक थे, यानी प्रकाश की चाल को सबसे पहले किसने मापा? ऑप्शन नंबर ए रोमर ने। नंबर एटीन है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? प्रकाश वर्ष, ऑप्शन नंबर बी दूरी की, यानी प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? दूरी की। नेक्स्ट नंबर नाइनटीन, लाइट ईयर किसका मापक होता है? तो देखिए लाइट ईयर यानी मैंने पिछला क्वेश्चन दिया था प्रकाश वर्ष, वो हिंदी में था, लाइट ईयर इंग्लिश में बोलते हैं, तो किसका होता है? ऑप्शन नंबर सी दूरी। नेक्स्ट है ट्वेंटी, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम कहा कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है? तो ये कहा था ऑप्शन नंबर बी कोपरनिकस ने। तो यहाँ पर हमने आज के फिजिक्स के ट्वेंटी क्विज कंप्लीट किए हैं। इसके पहले के सभी पार्ट्स देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ क्लिक कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, बने रहिए चैनल के साथ।